नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं The Bihar Top. बिहार के आपराधिक मामलों की लिस्ट देखकर ऐसा कहना अब गलत नहीं होगा कि बिहार में फिर से एक बार जंगल राज आ गया है। आपको बता दें कि बिहार में लगातार कहीं ना कहीं से रोज आपराधिक मामले सामने आते हैं, लूट, हत्या जैसे मामले रोज कहीं ना कहीं से सुनने को मिलता है। आपको याद होगा अभी बेगूसराय में करोड़ों की लूट जो हुई थी उसका मामला भी शांत भी नहीं हुआ था, तब तक siwan से एक और लूट की खबर आ रही है, जहां एक कारोबारी से 20 लाख की नगद लूट हो गई है। आइए पूरी खबर आपको बताते हैं। siwan में बदमाशों ने एक बड़े लूट के कांड को अंजाम दिया है। महाराजगंज में हथियार के बल पर एक कारोबारी से 20 लाख रुपए लूट लिए गए हैं। आपको बता दें कि थाना क्षेत्र के तकीपुर बगौछा के बीच बजरंग बली स्थान के पास से लगभग 20 लाख रुपए की लूट हुई है। घटना को लेकर दरौंदा थाना क्षेत्र के मदारपुर निवासी शिव प्रसाद के पुत्र सुशील कुमार ने स्थानीय थाना में शिकायत दर्ज कराई है। जानकारी के मुताबिक सुशील कुमार डिश टीवी और सारण जिले के जनता बाजार स्थित
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान perfection IAS, Kumar tower, boring road, Patna.
India one ATM में रुपए डालने का काम करता है। शुक्रवार की देर शाम एटीएम में रुपए डालने के क्रम में हथियारबंद आधा दर्जन बदमाशों ने सुशील और उनके सहयोगी को पिस्टल की नोक पर लेकर और लूट को अंजाम दे दिया। आपको बता दें कि घटना के बाद इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। कर्मियों ने इसकी सूचना स्थानीय थाना को दी। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच कर बदमाशों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी शुरू कर दी है। मामले में महाराजगंज थाना के इंस्पेक्टर प्रमोद कुमार ने बताया कि इंडिया वन के एटीएम में रुपए डालने के लिए फ्रेंचाइजी के कर्मी पहुंचे थे, लेकिन इसी बीच बदमाशों ने घटना को अंजाम दे दिया। उन्होंने कहा कि पुलिस छापेमारी कर रही है, बदमाशों की तलाश में है। बता दें कि बिहार में लूट की घटना में काफी बढ़ोतरी हुई है। शेखपुरा से मैनेजर की संलिप्तता से गोल्ड लोन बैंक से दो करोड़ का सोना लूट लिया गया था। हालांकि पुलिस ने कांड का उद्भेदन करते हुए लूटा गया सोना बरामद कर साजिशकर्ता मैनेजर को गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद बेगूसराय में एक ज्वेलरी दुकान से करोड़ों की लूट हुई। आए दिन मोबाइल, चेन, नगद लूट की घटनाएं सामने आती रहती है। आपको बता दें कि बिहार में अब एक बार फिर से जंगल राज की वापसी हो गई है। आप आ, साथ ही आपको भी आ, सोशल मीडिया देखते हैं, आपको भी पता होगा कि आए दिन कहीं ना कहीं से लूट, हत्या, बलात्कार, आपराधिक मामले इस तरीके के तमाम ऐसे खबर आते रहते हैं जो अब साफ बता रहे हैं कि एक बार फिर से बिहार में जंगल राज आ गया है। सुशासन की सरकार कहा जाता था बिहार को, लेकिन जिस तरीके से लगातार इस तरीके के मामले सामने आ रहे हैं, कहीं लूट हो जा रही है, कहीं किसी की हत्या हो जा रही है, इसके साथ साथ तो शराब की तस्करी भी अपन एकदम चरम सीमा पे है। तो बिहार में ऐसे बढ़ रहे आपराधिक मामलों पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके बताएं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए Thebihartop को फॉलो करें। अगर हमारे वीडियो को यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।